नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके जो फोन पे कॉल आता है या फिर मैसेज आता है उसको आप अपने स्मार्ट वॉच पे कैसे देख सकते हैं और उसको कैसे रीड कर सकते हैं। चाहे friends आपका whatsapp का मैसेज हो या फिर fecebook का नोटिफिकेशन हो या फिर किसी का कॉल ही आ रहा हो, तो उसको आसानी से आप अपने स्मार्ट वॉच पे देख सकते हैं। आपके स्मार्ट वॉच पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा वो सारे यहाँ पे शो करेंगे। कैसे शो करेगा आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले friends आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं कि ये जो मैसेज का यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है आपके स्मार्ट वॉच में। यहाँ पे अभी आप क्लिक करेंगे मैसेज पे, अगर लॉन्ग प्रेस करते हैं आप तो यहाँ पे नुल शो करता है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्या करता है कि नुल शो करता है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि सबसे पहले आपको ऐप से कनेक्ट करना होगा इस स्मार्ट वॉच को। वैसे बिना ऐप से कनेक्ट किए तो इसका टाइम भी सही नहीं होता है, तो ऐप से सबसे पहले कनेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको इसमें सेटिंग्स करनी होगी, मैसेज में जाके सारे नोटिफिकेशंस को ऑन करना होगा। तो यहाँ पे नुल शो नहीं करेगा और आपके फोन पे जो भी नोटिफिकेशन आएगा, जो भी मैसेज आएगा, वो कॉल आएगा, तो सारे यहाँ पे आपके स्मार्ट वॉच में शो करेगा। तो चलिए friends आपको बताता हूं कि कैसे आपको ये सब परमिशंस ऑन करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो स्मार्ट वॉच है fitpro ऐप से कनेक्ट होता है। तो मैंने यहाँ पे fitpro ऐप को डाउनलोड कर लिया है, उसको कनेक्ट भी कर लिया है। तो आपने अगर कनेक्ट नहीं किया है अभी तक, मैं इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ और उस वीडियो में friends smart watch के सारे फीचर्स और fitpro ऐप के भी सारे फीचर्स को मैंने डिस्कस किया है स्टेप बाय स्टेप। तो friends जाके वीडियो को जरूर देखिए आप, ठीक है। वीडियो को देखने के बाद आसानी से आप सारे सेटिंग्स और सारे फीचर्स का आप यूज कर पाएंगे अपने स्मार्ट वॉच के। तो चलिए friends वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपना जो fitpro ऐप है उसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करते हैं, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो आपको सिंपली सेट पे क्लिक कर लेना है यहाँ पे। तो देखिए friends अभी यहाँ पे मेरे whatsapp पे नोटिफिकेशन भी आ रहा है, लेकिन अभी यहाँ पे मेरे स्मार्ट वॉच में कोई भी नोटिफिकेशन शो नहीं कर रहा है, कोई भी मैसेज यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। मैं आपको दिखा दूं, तो लॉन्ग प्रेस करेंगे, देखिए बहुत सारे मैसेज मेरे whatsapp पे अभी आए हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो कैसे आपको ऑन करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो तो हमने friends यहाँ पे ऐप को ओपन कर लिया है यहाँ पे, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली सेट पे क्लिक कर लेना है। सेट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको चेक कर लेना है कि आपका जो स्मार्ट वॉच है कनेक्ट है कि नहीं है। तो यहाँ पे भी आपका जो मॉडल नंबर होगा स्मार्ट वॉच का शो करेगा और आपके स्मार्ट वॉच में भी यहाँ पे कनेक्शन का ऑप्शन आएगा, ठीक है। और तो ये अभी यहाँ पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तभी यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा वॉलपेपर और यहाँ पे कनेक्शन का ऑप्शन आपके सामने स्मार्ट वॉच में शो करेगा ऊपर, ठीक है। तो आप इस तरीके से चेक कर लीजिएगा सबसे पहले कि आपका कनेक्ट है कि नहीं है। कनेक्ट हो जाने के बाद friends आपको क्या करना है कि यहाँ पे तीसरे नंबर का ऑप्शन आपको मिल जाता है मैसेज प्रेस का। सिंपली आपको इसी पे क्लिक करना है मैसेज प्रेस पे। मैसेज प्रेस खुल जाएगा आपका। उसके बाद friends यहाँ पे सबसे ऊपर देखिएगा तो कॉल रिमाइंडर का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो कॉल रिमाइंडर को जब आप ऑन कर दीजिएगा तो जो भी कॉल आएगा आपके स्मार्टफोन पे, आपके स्मार्ट वॉच में यहाँ पे शो करेगा, ठीक है।
तो चलिए इसको ऑन करते हैं। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको कुछ परमिशंस एग्री करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे फोन कॉल्स आपको अलाउ कर देना है, कॉन्टैक्ट अलाउ कर देना है और फोन लॉग भी अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो है सेट सक्सेसफुल का लिख के आ जाएगा और आपका यहाँ पे ऑन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैसेज रिमाइंडर का ऑप्शन मिलता है। तो मैसेज आपका बैंक का मैसेज हो, जो पर्सनल मैसेज आपके आते हैं whatsapp को छोड़ के, वो आपके मैसेज यहाँ से शो करेंगे। तो इसके लिए भी आपको एग्री करना पड़ेगा। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे मैसेज को भी आपको अलाउ कर देना है, ठीक है Friends. तो कॉल का और मैसेज का तो हमने ऑन कर लिया। अब बात करते हैं whatsapp, इंस्टाग्राम, Facebook की, ट्विटर की, ठीक है। तो यहाँ पे भी इसके ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो जैसे ही आपको whatsapp पर ऑन करेंगे इसको, तो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। तो ओपन में जाके आपको नोटिफिकेशन का एक्सेस देना पड़ेगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक्सेस आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग fitpro app use कर रहे हैं तो आपको देना है fitpro app का नोटिफिकेशन का एक्सेस। तो यहाँ से आपको क्लिक करके और अलाउ कर देना है, ठीक है। हमने यहाँ पे परमिशंस ओके कर दिए हैं और आपको बैक चले जाना है यहाँ से। उसके बाद Friends इसमें से आपको जो जो ऑन करना है आसानी से ऑन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे whatsapp का ऑन करता हूँ तो ऑन ऑन कर लिया। अब यहाँ पे जो whatsapp पे मैसेज आएंगे हम ये हमारे smart watch में शो करेंगे मैसेज में, ठीक है। यहाँ पे इंस्टाग्राम का चाहे तो आप इंस्टाग्राम का ऑन कर सकते हैं, Facebook का चाहे तो Facebook का भी आप ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे सेट सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा तो समझ लीजिए कि आपका ये हो गया सेट सक्सेसफुली। अब आसानी से आपका जो मैसेज आएगा और कॉल आएगा आपके smart watch में शो करेगा, ठीक है। तो मेरे पास दूसरा भी फोन है, मैं ट्राई करता हूँ कि ये जो होता है कि नहीं होता है, हमारे smart watch में आता है कि नहीं, आपको लाइव दिखाता हूँ, ठीक है Friends. तो Friends मैं यहाँ पे मैसेज लिख के भेज रहा हूँ मैं अपने दूसरे वाले फ़ोन से। तो मैंने यहाँ पे मैसेज सेंड कर दिया है। अब देखते हैं कि हमारे फ़ोन पे आता है तो smart watch में शो करता है कि नहीं। तो देखिए Friends हमारे फ़ोन पे यहाँ पे हेलो लिख के आया है और यहाँ पे भी हमारे smart watch में भी हेलो लिख के आ गया था। देखिए Friends पहले जो मैसेज आए थे वो smart watch में शो नहीं कर रहे थे, लेकिन अभी जो मैसेज आ रहा है वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरीके से जो whatsapp के मैसेज हैं वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करके भी देख सकते हैं जो मैसेज आपके यहाँ पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा मैसेज पे जाके तो जो मैसेज आया यहाँ पे शो करेगा। तो चलिए Friends एक और मैसेज भेजते हैं। यहाँ पे मैं हाई लिख के भेजता हूँ तो देखते हैं कि आता है कि नहीं। फिर से दूसरा मैसेज यहाँ पे शो करता है कि नहीं करता है। तो देखिए Friends मैंने एक हाई लिख के भेजा है, यहाँ पे मेरे मोबाइल में शो कर रहा है और यहाँ पे भी आपके स्मार्ट वॉच में भी शो कर रहा है, ठीक है Friends. अब Friends हम कॉल करके भी ट्राई करेंगे कि हमारे स्मार्ट वॉच पे नंबर शो कर रहा है कि नहीं, कॉल आ रहा है कि नहीं, ठीक है Friends. तो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो चलिए अब कॉल करके ट्राई करते हैं, ठीक है Friends. अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा एक, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा Friends, ठीक है। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही हो तो। तो मैंने कॉल कर दिया है अपने दूसरे वाले फ़ोन से, ठीक है Friends. अब कुछ ही देर में जो कॉल आएगा मेरे फ़ोन पे आएगा वो स्मार्ट वॉच में भी शो करेगा। तो Friends देख सकते हैं आप जो फ़ोन आया है मेरे फ़ोन पे वो ये स्मार्ट वॉच में भी शो कर रहा है, यहाँ पे नंबर भी ये शो कर रहा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से जो आप कॉल भी यहाँ से अपना पता कर सकते हैं कि किसका कॉल आया है, किसका क्या है, ठीक है Friends. तो उम्मीद करता हूँ friends ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के बाद भी friends आपको कोई भी दिक्कत आ रही हो, कोई भी दिमाग में क्वेश्चन आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो मेरे को कमेंट करके जरूर पूछिए आप, ठीक है। कमेंट का रिप्लाई करके मैं आपको बता दूंगा, फिर वीडियो ही बना के मैं आपको बता दूंगा, लेकिन रिप्लाई आपको जरूर करूंगा। Friends मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।